नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी गड़े हुए khajana मिलने की चाहकर्ता पूरी करता है यह उपाय। करोड़पति नहीं अरबपति बन सकते हैं। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। कहा जाता है कि जिसके पास जितना धन होता है वो उससे और अधिक पाने की इच्छा रखता है और अमीर हो गरीब भगवान के मंदिर में जाकर घर में पूजा करने पर अक्सर भगवान से एक ही प्रार्थना करता है कि हे भगवान, मुझे दुनिया का सबसे बड़ा धनवान और आदमी बना दे। कोई मेहनत से धनवान बनाता है तो कोई अचानक कोई चमत्कार होने से। अगर आप भी सबसे अमीर बनने की चाह रखते हैं हो या किसी गड़े हुए धन की कामना करते हैं तो सप्ताह के इस दिन यह छोटा सा उपाय एक बार आजमा कर देखें। इस उपाय को करने से अनेक लोगों को अपने आसपास गड़ा हुआ अथवा धन की प्राप्ति होने से करोड़पति ही कई तो अरबपति भी बन गए हैं। जाने किस दिन कौन से उपाय को करने से आप भी सबसे बड़े धनवान बन सकते हैं। नंबर एक, सप्ताह के तीसरे दिन यानी कि बुधवार के दिन घर में सुबह पाँच बजे शुद्ध मावे के पाँच मोदक बना ले, इक्कीस नग ताजी दूर्वा घास भी एकत्रित करें। अब ठीक सूर्योदय के समय छह बजे गणेश जी को भोग लगाते हुए प्रार्थना करें कि ये लंबोदर, अगर मेरे आसपास कहीं कोई धन गड़ा हुआ khajana हो तो वह मुझे मिल जाए। ऐसी कृपा करें जिससे मेरे जीवन से धन का अभाव दूर हो सके। नंबर दो, बुधवार के दिन एक लाल एक लाल रंग का ताला बाजार से खरीद कर लाए। ताला लेते वक्त इस चीज का ध्यान रखें कि ताला को डब्बे से खोलकर नहीं देखे और ना ही दुकानदार को खोलने दे। अब रात को एक लाल कपड़े में लपेटकर ताले को अपने सिरहाने के नीचे रखकर सो जाए। सुबह चार बजे उठकर स्नान करने के बाद ताले को सूर्योदय से पहले ही किसी बेलपत्र के पेड़ के नीचे सवा फीट गड्ढा खोदकर लाल कपड़े सहित दबा दे और उस बेलपत्र पेड़ के साथ परिक्रमा लगाते हुए प्रार्थना करें कि मुझे अज्ञात गड़े हुए धन की प्राप्ति हो। ऐसा करने से अगर आपके आसपास कहीं भी कोई धन जमीन के अंदर दबा होगा, उसका पता आपका कुछ ही दिनों में गुप्त रूप संकेत मिल जाएगा। नंबर तीन, बुधवार के दिन दोपहर में या शाम के समय सवा किलो बाजरे के आटे में सवा किलो पुराना गुड़ मिलाकर किसी सफेद या काले रंग की गाय को खिला दे। इस उपाय से अचानक धन मिलता है और किस्मत के बंद दरवाजे शीघ्र खुलने लगते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।